आज हम लोग Cerebro Spinal Fluid के विश्रेशन के बारे में पढ़ेंगे हम सब जानते हैं कि Central Nervous System जो है ती मेनिंजर से कवर्ट रहता है यह ती मेनिंजर हैं पिया मेंटर, रेक्नॉइड मेंटर और दूरा मेंटर दूरा मेंटर बाए दिल परत होती है और जो CSF बनता है वह उपस्त होता है पिया मेंटर और अरेक्नॉइड मेंटर के मत्य में उसे हम सब अरेक्नॉइड स्पेस कहते हैं यह निर्मित होता है Choroid Plexus के कोशाओं के स्रावन से और यह Vascular Sun रचना है जो कि Ventricals of brain में उपस्त होती है जो मात्रा है CSF की वह छोटे बच्चे में कुछ बूंदों से लेका पांच एकनल तक हो सकती है और अडर्ट मान तक व्यसकों के विमान तक पहुंचती है जो कि 100-200 ml होता है Blood Brain Barrier उपस्त होता है CSF और Plasma के मद तो जो सांधता और घटों की Plasma में हो CSF में नहीं होती है कई सारे पदात हैं जैसे drugs हैं enzymes हैं जो की CSF में कम मान में उपस्त होते हैं CSF पा सामान संधर्थन इस प्रकार से clear होता है रंखी होता है और इसमें कोई भी कोगलम उपस्तित नहीं होता है DAF 60-150 mm होता है Specific gravity 1.006 से 1.007 होती है कोई कोशायन उपस्तित नहीं होती 0-4 mono-nucleus cells उपस्तित हो सकते pH anaerobically available परुस्तती में Cell.3 होता है Protein कमान 10-45 mg होता है Globulins जो है में कोपस्तित नहीं होती पर Pandis test negative आता है glucose 45-100 mg होता है Chloride 700-760 mg होते हैं फिर Eurea 20-40 mg होती है Calcium 5.5-6 mg होता है Creatine 0.5-1.2 mg के सब्मान 100 ml CSF के Collysol 0.22.6 atom 1-2 mg сделал 2-4 mg chorizo 650-1 mg Senatorтор 13-200-100 ml होता है CSF के सब्याच यह सब्तित नहीं होती है इसमें असमानेता कभ उपस्तित होती है, असमानेता रंग उपस्तित हो सकती है, टर्बिडिटी के कारण हो सकती है, या स्कथिक रोटीन के कारण हो सकती है, प्राया जो रंग में असमानेता होती है, वो रंग के उपस्तिती के कारण होती है, रंग जो है, वो CSF में इंडिके कारणों से प्रॉट सकता है लंब पंक्चा करते समय यदि ट्रॉमा के कारण रग को पस्तित है तो उसकी RBC सामान ने आकार्टी होंगी और प्रेटलोजिकल सिचुएशन में यदि कोई रोक अवस्ता है तो हैंपरिज के कारण या नियुरोलोजिकल प्रेशन के कारण रग पस्तित है तो उनके RBC का फिनेटर्ड अपेररेंस होता ह। फिर पील रंग का CSF हो सकता है, yellow coloration का, oxyhemoglobin होता है, उसके कारण होता है, उसके कारण होता है, तो उसके कारण भी पीला रंग आ सकता है, या क्याटिंग रिग्मेंट के कारण हा सकता है. CSF में bilirubin की मात्रा निम्लिके द्रोगों में बढ़ती है, polystatic jaundice, ectrus, neonatorum, बच्चों में जो jaundice होती है, दोनों प्रकार की bilirubin, सयोग्मित और असयोग्मित bilirubin CSF में बढ़ती है, क्योंकि वो blood rate barrier को cross कर सकती है, carotenoids तब CSF में बढ़ती है, जब blood rate barrier की जो पालगम मेंता है, वो किसी कारण से परिवर्तित हो जाया, प्राय इस हो जना अवस्ताओं में होता है, turbidity जब कोशों की मास संख्या जो है CSF में बढ़ जाती है, तब turbidity होती है, या तो कोशा है अधिक मात्रा में उपस्तेत हो, या सुक्षुजीव अधिक मात्रा में उपस्तेत हो, प्राया, मेंनिजाइटिस में जो की कॉकल टाइप की मेंनिजाइटिस है, इसमें बिक्टीरिया जो है अधिक मात्रा में उपस्तेत होती है, इस कारण से तर्विटिती देखने को मिलती है, कोबलम जो है, फाइटिन क्लॉट कई बार बन जाता है, रोगरस सबस्ताओं में, निम्लिकित रोगों में क्लॉट बनता है, टूबर कुलोसिस मेंनिजाइटिस है, या हैम्रिजिक CSF, रक्त जो है, हैम्रिज के कारण CSF में पहुंचा है, तो उसके कारण क्लॉट बन जा र तो हैं तो में ईनिजाइटिस हैं या टूम उपस्तित है तो में तो में एनिजाइटिस सूजन के दाटज ड़़ जाता है और टूमर समें फ्रहुदर्पम प्रप्र आता है और तो में इसम्धर के BUR one से परेजाता है जहांपर लिए लीचे ही वादे music भाग में कमदाप उपस परन्तु बाइक आपने टायन शीवता से CSF और प्लास्मा के मद रिप्रेट में ही कर पाता है प्लास्मा में तो उसके कारण प्लास्मा में परिवर्थित होता है और फिर उसके प्रभाव CSF पर देखने को मिलते हैं रसाइनिक खटक ग्लुकोस जो है CSF में उसका मान जियोडी प्योडी में इंथिट से मापा जाता है और यह निम्रिखे द्रोगों में घट जाता है विक्रियल इंफेक्शन में घटता है साफ ओडे उसस जिसमें CNS इंवॉल्ट है तो उसमें भी ग्लुकोस कमान रख में बढ़ जाता है CSF ग्लुकोस निम्रिखे द्रोगों में बढ़ जाता है इंसेपलाइटिस, पोलियोमलाइटिस, सिरिब्रिल आपसिस और डाइबिटिक हाइपकलाइसेमिया में ग्लुकोस कमान बढ़ जाता है CSF में पर क्लुराइट का एस्टिमेशन टाइप्लिमेट्रिक विधी द्वारा किया जाता है CSF Chlorides जो है वो meningitis, Qubular meningitis और प netocalyptic में ग्लुराइट से खट जाता है और Chlorides की मानतरा निम्लिखित रोगों में बढ़ती हैst मों और यह प्रायर तब होता है जब Drupal failure हो जाये, मिनिकारण करना बंद करते फिर कोई भी परिवर्टन ख्लोराइड में नहीं होता है यदि वायरेल में निजाईते हो या CNS disorders हो या CNS low-crust हो फिर CSF proteins का मापन हम डगविडिटी मेंट्रिक मेंटेड से करते हैं या कल्विडि मेंट्रिक मेंटेड जो की बायरेट विदी से किया जाता है CSF protein जो है वो बढ़ जाती है जब धर brain barrier विघर्टित हो जाता है और इसके कारण रख्त की protein वहां पहुच जाती है ये प्रायर जब सुजन की अवस्ता आती है तब होता है या कोई obstruction हो जाए रुकावत अवरोध आ जाए तब protein की मात्रा CSF में बढ़ जाती है मिनिंजाइटिस में बढ़ती है multiple sclerosis में थोड़ी मात्रा में बढ़ती है multiple myelomatosis में बढ़ती है फिर globulins जो है तैंडी स्टेस से इंका मापन करते है ये प्रीज कर जाती है इनकी मात्रा बढ़ जाती है या भी सुजन जैसी अवस्ता हो जैसे कि acute meningitis में multiple sclerosis में गामा ग्लोबलिंस बढ़ती है फिर multiple sclerosis और neurosyphilis में भी गामा ग्लोबलिंस बढ़ जाती है यूरिया जो है वो damn method से estimate किया जाता है यूरिया उसका मान प्लास्मा और CSF में लग लग बराबर होता है तो autopsy में post-mortem report में यूरिया का मापन CSF में किया जाता है और हो मृत्यू का कारण बताने में सहायता करता है फिर calcium की मादरा टिपनी में घट जाती है यूरियकामल की मादरा cerebral atrophy में बढ़ती है enzymes जो CSF की हैं को CNS disorders जो रोग है केंडरी तंत्रिका तंत्र के उनके मापने में सहायता होती है transaminases कल्डिमेट्रिक विदी से मापी जाती है ये फोड़े में cerebral hemorrhage और infarction में बढ़ जाती है और creatine kinase जो है तंत्रिका तंत्र के रोगों में इसका मात्रा बढ़ जाती है